पाठ दो, हमारी वर्णमाला, स्वर वर्ण, हिंदी अल्फाबेट वावल्स। देखिए, पढ़िए और समझिए। अ जमा म जमा अ जमा र जमा अ, आ जमा ओ। बच्चों, ऊपर दिए गए चित्र में रोहन के मुंह से कुछ ध्वनियां निकल रही हैं। इन ध्वनियों के मेल से शब्द बनते हैं, जैसे अ जमा म जमा अ जमा र जमा अ, अमर। आ जमा ओ, आओ। इन ध्वनियों को लिखकर दिखाने के लिए कुछ लिखित चिन्ह बनाए जाते हैं। इन चिन्हों को वर्ण कहते हैं। वर्णमाला में दो प्रकार के वर्ण हैं, वर्ण, स्वर, व्यंजन। हिंदी की वर्णमाला में स्वरों के 11 वर्ण हैं, जो हिंदी को संस्कृत से प्राप्त हुए हैं। स्वर अ, आ, इ, ई, उ, ऊ, ए, ए, ओ, ओ, री। हमने सीखा। भाषा की ध्वनियों के लिए बनाए गए लिखित चिन्ह वर्ण कहलाते हैं। वर्ण लिखित भाषा की सबसे छोटी इकाई है। हिंदी की वर्णमाला में स्वरों के कुल 11 वर्ण हैं।